बुलंदशहर में शहीद सब इंस्पेक्टर प्रशांत यादव को पैतृक कस्बे छतारी के शमशान घाट में अंतिम सम्मान दिया गया। साथ ही योगी सरकार के राज्य मंत्री अनिल शर्मा और परिवहन मंत्री अशोक कटारिया ने भी शहीद सब इंस्पेक्टर प्रशांत यादव को विनम्र श्रद्धांजलि दी। अंतिम संस्कार के दौरान डीएम और एसएसपी समेत पुलिस अफसरों ने सब इंस्पेक्टर के पार्थिव शरीर को श्रद्धांजलि दी और पुलिस के जवानों द्वारा दी गई सलामी के बाद शहीद दरोगा का अंतिम संस्कार किया गया। कन्नौज में पुलिस के जरिए फरियादियों पर जुल्म करने का मामला सामने आया है। बताया जा रहा है कि ससुराल जनों ने मारपीट की शिकायत लेकर गए फरियादी को पुलिस ने घंटों थाने में बिठा रखा और घंटों बिठाने के बाद भी पीड़ित पक्ष से पैसे लेकर फरियादियों को छोड़ा, जिसके बाद पीड़ित पक्ष ने पुलिस पर गंभीर आरोप लगाए हैं। आपको बता दें कि मामला कन्नौज के सोरिक थाने का बताया जा रहा है। मैनपुरी में PM आवास योजना के तहत ठगी का मामला सामने आया है। बताया जा रहा है कि एक दिव्यांग प्रमोद कुमार चौहान के घर अपाचे पर सवार दो व्यक्ति एक फाइल को लेकर आए और अपने आप को नया लेखपाल बताते हुए कहा कि PM आवास योजना में आपका घर है और पांच हजार देकर साथ चलने की बात भी कही, जिसके बाद दिव्यांग युवक को विश्वास हो गया, जहां युवक ने पैसे न होने के कारण सोने का आभूषण और दो हजार रुपए दे दिए और बाइक सवार के साथ चलने लगा। इतनी देर में बाइक सवार ने युवक से आधार कार्ड लाने के लिए कहा। जैसे ही दिव्यांग अपने घर के अंदर घुसा, वैसे ही बाइक सवार झांसा देकर वहां से रफू चक्कर हो गए।
ये जो बोले कि विकलांग वाले की ढाई लाख की कॉलोनी आ रही है और कुंजे प्रधान ने बुलाया है, डीएम बैठा है कि पैसा इतने हमने हमसे पैसा है नहीं, तो कोई कुछ चीज ले चलो और हुआ देख लियो, दिखाई दियो, हुआ पैसा दे दिए और तो ले लियो, तब नहीं कुंजे पैसे दे दिए।
हाँ। हाँ। हाँ, फिर?
तो बोलो कि देख लो ना, तो जो हमारो लड़का बोलो तो दे दो दे दो, ना कुछ बात कराई इनके कान में कुछ कहा, फिर पता ना कहा कहा, फिर इस लड़के को जाने पता ना उसने क्या कर दिया, वो उनके उन्हें उनके उनके बराबर का बोलने लगा वो।
हाँ।
रामपुर के जिला अस्पताल में जिला अधिकारी रविंद्र कुमार ने औचक निरीक्षण किया, जहां उन्होंने काफी कुछ बारीकी से देखा। इस दौरान जिला अस्पताल की व्यवस्थाएं दुरुस्त नजर आई। वहीं जिला अधिकारी रविंद्र कुमार ने बताया कि आज मेरे जरिए जिला अस्पताल और महिला अस्पताल का निरीक्षण किया गया। यहाँ जो कोविड नाइन्टीन का अस्पताल बना है, हमने उसका भी निरीक्षण किया है। तो जिलाधिकारी ने आज कोविड हॉस्पिटल और महिला हॉस्पिटल का औचक निरीक्षण किया। निरीक्षण के दौरान जिलाधिकारी को वहां पे कोई खास कमी देखने को नहीं मिली और सभी व्यवस्थाएं दुरुस्त थी।